बहुत मैं गर्वान्वित महसूस कर रहा हूँ कि फर्स्ट टाइम interview दे रहा हूँ आपके सामने में। कोई भी वायलेशन नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब फिर भी अगर रीच अगर डाउन हो रहा है तो वो मैंने एक फ़िल्म देखी थी Chandni Chowk to China, Akshay Kumar की फ़िल्म थी, उससे मैंने मोटिवेट हुआ था कि अगर आप सोशल मीडिया पे आते हैं तो ऐसा कंटेंट बनाइए जो लोगों को पसंद आए। देश सेवा हमारे लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है और मेरा सोशल मीडिया में आने का एक ही कारण है कि साइबर फ्रॉड, जितने भी ज़्यादा साइबर।
नमस्कार, मैं हूं सतीश और आप Koshi Today देख रहे हैं। अभी हमारे साथ एक ऐसे शख्स जुड़े हुए हैं जो कि देश की सीमा पर सेवा देते हुए साथ साथ डिजिटल मीडिया के माध्यम से अनेकों लोगों को सेवा दे रहे हैं, अनेकों लोगों को मोटिवेट कर रहे हैं, खास करके उन लोगों को जो कि डिजिटल प्लेटफॉर्म पे काम कर रहे हैं और उससे कुछ अर्निंग कर रहे हैं या करना चाह रहे हैं। उन लोगों के लिए सर बहुत ही अच्छे एक तरह से कहा जाए तो गाइड करते हैं, जो कि लोग थक जाते हैं, हार जाते हैं कि अब हमसे ये नहीं होने वाला है, ये डिजिटल प्लेटफॉर्म भी बहुत बड़ी भारी चीज़ है, तो वो लोग को काफ़ी गाइड करते हैं और लोग प्रेरित भी होते हैं। बड़ी सौभाग्य से आज सर से मिलने का हमें मौका मिला, तो सोचे सर कुछ interview करके आप लोगों को भी कुछ जानकारी दे दी जाए कि कैसे क्या करना चाहिए। तो चलिए सर से कुछ बातचीत कर लेते हैं। सबसे पहले सर आपको Koshi Today में बहुत बहुत स्वागत है।
ओके, धन्यवाद Koshi Today का, जो आज बहुत मैं गर्वान्वित महसूस कर रहा हूँ कि फर्स्ट टाइम interview दे रहा हूँ आपके सामने में और मुझे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है और आ, मैं भी काफ़ी एक अंदर से फील हो रहा है कि कितना खुशी बता रहा हूँ, समझ में नहीं आ रहा है मुझे।
काफ़ी दिनों से सर हम आपको देख रहे थे और हर वीडियो देखते थे, जब भी लाइव आते हैं तो भी देखते हैं, लेकिन बहुत दिन से मन होता था, इच्छा होता था कि कब मिले, कैसे मिले, लेकिन आज बड़ी सौभाग्य की बात है कि आपसे मिल गए हैं। लेकिन सर सबसे पहला सवाल रहेगा मेरा कि जैसे लोग सोशल मीडिया पे वर्क करते हैं, वो क्रिएटर होते हैं, उन करते तो बहुत ज़्यादा मेहनत है, लेकिन कुछ कुछ कमी के कारण या नॉलेज के अभाव में वो सफल नहीं हो पाते हैं। तो क्या ऐसा है जिसके जिसको नहीं करना चाहिए और क्या ऐसा है जिसको करना चाहिए ताकि वो अपना सफलता हासिल करे?
देखिए, अगर सोशल मीडिया पे अगर आपको आना है तो सबसे पहले आप अपना कंटेंट देखिए कि आपका कंटेंट क्या है। देखिए, कंटेंट लगभग सभी का बना लेते हैं, लेकिन एक चीज़ मैंने एक फ़िल्म देखी थी चांदनी चौक टू चाइना, अक्षय Kumar की फ़िल्म थी, उससे मैंने मोटिवेट हुआ था। उसमें एक डायलॉग ये मुझे याद है अभी तक कि उसमें कहा था कि जो आदमी अभी जो काम कर रहा है उस पर कोई एक्सपीरियंस नहीं है, जो आदमी बचपन से कोई काम कर रहा है उससे अच्छा काम आप कोई नहीं कर सकता, आपसे बेटर काम कोई नहीं कर सकता है जो आप बचपन से करते आ रहे हैं। ठीक है, हर एक के अंदर कुछ ना कुछ ऐसा कला होता है। तो मुझे बचपन से ये आ, मतलब एक आदत थी कि टेक्नोलॉजी या कोई नया गैजेट के बारे में मुझे बहुत अच्छा लगता था, आ, कि किसी के बारे में जानना, उसके बारे में समझना कि यह क्या चीज़ है, किसी चीज़ को मैं खोल भी देता था, कोई भी गैजेट वगैरह खोल के देखता था इसके अंदर क्या चीज़ है। तो वही चीज़ें मैं धीरे धीरे अपने आप को आगे बढ़ाते गया। और मैं सभी को यही कहना चाहूँगा कि अगर आप सोशल मीडिया पे आते हैं तो ऐसा कंटेंट बनाइए जो लोगों को पसंद आए, ठीक है। कंटेंट बहुत सारा है, मेहनत कभी हारना नहीं है, मेहनत से अगर हार जाएंगे तो कभी आगे नहीं बढ़ पाएंगे। मेहनत करते रहना, इस बात की गारंटी की सफलता ज़रूर मिलेगी।
सर, बहुत सारे लोग जो है कभी थंबनेल लगाने से, टाइटल लगाने से भी हिचकते रहते हैं कि क्या लगाएं क्या नहीं लगाएं।
देखिए, सबसे पहले अगर आप सोशल मीडिया पे अगर काम करते हैं तो चाहे फेसबुक हो या यूट्यूब हो, तो जो उसकी पॉलिसी है उसको ध्यान में रखना पड़ेगा। आप ऐसा कंटेंट कभी मत डालिएगा जो देश विरोधी हो। दूसरा कंटेंट ऐसा मत डालिएगा जिससे हिंसा फैले। तीसरा ऐसा कंटेंट कभी मत डालिएगा जिससे वाद विवाद, लड़ाई पीट, खून खराबा, कोई भी चीज़ें ऐसी हो जिसके कारण कोई विवाद हो सकता है, कोई झगड़ा हो सकता है। ये सब चीज़ चीज़ को आपको देखना पड़ेगा। और भी बहुत सारे ऐसे पॉलिसी है, जैसे मान लीजिए कि अगर आप किसी ने कुछ ऐसा कंटेंट, आपने ऐसा कुछ बोल दिया हो जिसके कारण उसकी इज्जत कम हो गई हो या फिर उसको बुरा लगा हो, तो ये सब चीज़ें भी आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। तो ये चीज़ें अगर समझेंगे तो आप टाइटल को उसी हिसाब से आप लिखें ताकि उस चीज़ को कोई भी policy issu वगैरह नहीं आए। और रहेगी थंबनेल की बात, तो थंबनेल आप ऐसा बनाइए कि लोग क्लिक करने के लिए मजबूर हो जाए, ताकि इस इसके वीडियोस के अंदर है तो है क्या। तो थंबनेल को थोड़ा अट्रैक्टिव बनाइए जिसके कारण से लोग क्लिक करेंगे और आपके वीडियोस पे भी व्यूज आएंगे।
ज़्यादातर सर आपको फेसबुक पे देखते रहते हैं कि फेसबुक के बारे में ज़्यादा चीज़ बताते रहते हैं और अभी फेसबुक ज़्यादा अर्निंग का जगह भी है। तो सर ये बताइए कि फेसबुक में कभी कभी होता क्या है, रीच एकाएक जो है डाउन हो जाता है, तो बहुत सारे लोग घबरा जाते हैं।
देखिए, फेसबुक ऐसा प्लेटफॉर्म है कि आजकल सबसे ज़्यादा आकर्षक लोगों का केंद्र बना हुआ है। और फेसबुक पे रीच डाउन होने का मतलब ये नहीं है कि आपका कोई प्रॉब्लम आ गया या आपका कंटेंट या कुछ ऐसा। हाँ, अगर आप कुछ ऐसा कंटेंट डालते हैं जो फेसबुक पॉलिसी को वायलेट कर रहा है तो आपको उसमें रीच की कमी देखने को मिलेगी। लेकिन अगर आपका कोई भी वायलेशन नहीं है, कोई भी दिक्कत नहीं है, और फिर भी अगर रीच अगर डाउन हो रहा है तो वो आपको पेशेंस रखने की ज़रूरत है, क्योंकि थोड़ा सा अप डाउन अप डाउन वो चलते रहेगा। हर एक वीडियो आप सोचेंगे मिलियन में जाएगा तो ऐसा तो नहीं होता है, आ, कुछ कम भी होता है, कुछ ज़्यादा भी होता है। तो वो ऑटोमेटिक, जैसे आप मान लीजिए कि अगर एक वीडियो आपकी मिलियन में चली गई और दो या तीन वीडियो नहीं जाएगी, फिर आपका अगर एक वीडियो मिलियन में जाएगा तो ऑटोमेटिक वो रीच फिर दोबारा से ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। और वो जो रेड आपको दिखाई दे रहा है तो ऊपर में आप देखिएगा वहाँ पे ना, तो 28 डेज लिखा रहता है। इसका मतलब वो कंपेयर करता है पिछले महीने के हिसाब से कि आपका पिछले महीने क्या था और इस महीने क्या है, इस हिसाब से वो चलता है, इसलिए आपको रेड और ग्रीन दिखाई देता है।
सर, उसमें एक बूस्ट का ऑप्शन आता है तो
देखिए, बूस्ट का ऑप्शन जो फेसबुक बूस्ट है तो वो इसके बारे में थोड़ा सा क्लियर कर दूंगा। बूस्ट खुद फेसबुक कहता है कि अपने जो पोस्ट है उसको आप बूस्ट कर सकते हैं, तो उसके लिए फेसबुक को आपको पेमेंट करना पड़ेगा। आपके अनुसार है कि आप कितना बजट उसमें लगाते हैं। उसमें वहाँ पे पूरा क्लियर मेंशन कर देता है कि अगर आप इतना रुपया लगाएंगे तो इसके बाद आपकी पोस्ट को बहुत लोगों तक, इतने लोगों तक आपको दिखाई देगा। ठीक है, बूस्ट करने से फ़ायदा है या नुकसान है तो ये बता देता हूँ, नुकसान कुछ नहीं है, फ़ायदा है। लेकिन मैं ये ज़रूर कहूँगा कि ऐसा नहीं है कि आप हर एक पोस्ट को बूस्ट कीजिए, ऐसा करने से आपको प्रॉब्लम आ सकती है। इसलिए आप 10 दिन या 15 दिन या एक महीना में एक ही पोस्ट को बूस्ट पे लगाइए और उसी बूस्ट के माध्यम से थोड़ा बहुत आपको ज़रूर सुधार मिलेगा रीच में। तो ये ज़रूर करना चाहिए, एक महीना में कम से कम एक पोस्ट को तो ज़रूर करना चाहिए।
अब हम आपके बारे में बात करते हैं। सर, आप एक देश की सीमा पर तैनात होते हुए, ड्यूटी देते हुए इस चीज़ के लिए कैसे समय निकालते हैं?
आ, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा, देश सेवा हमारे लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है। और मेरा सोशल मीडिया में आने का एक ही कारण है कि साइबर फ्रॉड, जितने भी ज़्यादा साइबर फ्रॉड है, और हमारे माननीय प्राइम मिनिस्टर जी भी यही कहते हैं कि साइबर फ्रॉड से रिलेटेड मतलब यूट्यूबर को बहुत सारा इस बार क्रिएटर अवार्ड भी दिए हैं, खुद कह रहे हैं यूट्यूब या सोशल मीडिया पे आने के लिए। और मेरा मेन मकसद यही था आने का कि जितने भी साइबर फ्रॉड है उससे बचा जाए। कैसे बचा जाए उसी वीडियोज़ में मैं बताता हूं कि किस तरीके से आप साइबर फ्रॉड अगर हो रहे हैं तो उसको बचना कैसे है। आप जैसे जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रहे हैं उस तरीके से साइबर फ्रॉड भी बढ़ रहे हैं, तो उस चीज़ से बचना कैसे, इसी के बारे में मैं अपना समय निकाल के देश सेवा के साथ साथ मानव सेवा भी अगर थोड़ा सा मौका मिल रहा है मुझे, तो मुझे ये बहुत सौभाग्य सौभाग्यशाली समझूंगा कि मुझे ऐसा समय मिल रहा है।
प्रत्येक दिन सर आप कितना घंटा समय इस पे देते हैं?
आ, समय तो मुझे ज़्यादा नहीं है, आ, जैसे दो या तीन घंटा मुश्किल से मैं इस पे समय दे पाता हूँ। उसी चीज़ में आ, काम करने के ऊपर है कि कौन कितना समय में कम ज़्यादा या काम कर सकता है। तो कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की मदद कर सकूँ, यही मेरा मेन मोटिव रहता है।
अच्छा सर, अंत में ऐसा कौन सा वीडियो रहा जिसने आपको हर एक लोगों के पास पहुंचा दिया और हर एक लोगों के दिल में जगह बना दिया?
आ, मेरी जो सबसे बड़ी वीडियोस थी, एक व्हाट्सअप से रिलेटेड मैंने एक कंटेंट बनाया था जो 66 मिलियन गई थी। उसी वीडियोज़ ने लगभग बहुत लोगों को मुझे आ, लोगों तक पहुंचा दिया। और इसके बाद मेरी हर एक वीडियोज़ मिलियन में जाती थी, हर एक रील मिलियन में जाती थी, क्योंकि सारी जो थी टेक्निकल वीडियो ही थी और जितने भी थे साइबर क्राइम या फ्रॉड से रिलेटेड किस तरीके से स्मार्टफोन का इस्तेमाल करना, इसी से टेक्निकल वीडियो थी। तो ये जो धीरे धीरे लोगों के दिल में मेरी जगह धीरे धीरे बनती गई और मैं सबको धन्यवाद देना चाहता हूँ कि लोग उसी वीडियोज़ के माध्यम से आज मुझे जान रहे हैं।
चलिए, अंत में सर आ, मेरे चैनल के माध्यम से दर्शकों को क्या कुछ कहना चाहेंगे?
हाँ, मैं कोशी न्यूज़ के चैनल के माध्यम से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप लोग भी इनकी वीडियोज़ को देखिए और ये भी हमारे भाई बहुत मेहनत करते हैं और इनकी वीडियोज़ को अगर आप देखेंगे तो कुछ न कुछ ज़रूर सीखने को मिलेगा और हमेशा अगल बगल के न्यूज़ से हमेशा अपडेट रहेंगे कि आपके अगल बगल में क्या चीज़ चल रहा है। ठीक है, यहाँ पे कोई भी फेक नहीं है, जो भी चीज़ें रियल चीज़ें हैं। तो इनको भी थोड़ा सपोर्ट कीजिए और इनके चैनल को भी देखिए, बहुत चीज़ आपको सीखने को मिलेगा।
Koshi Today में समय देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद सर। बाकी आप लोग क्या कुछ सोच रहे हैं सर के बारे में कमेंट में जाके राय ज़रूर दीजिएगा। धन्यवाद।